शरीर तो छूट नहीं है किसी का नहीं रहने वाला जिसका जन्म हुआ है उसका मरण भी निश्चित है लेकिन कबीर बाबा कहते हैं कि मरने मरने में फरक है कबीर दाज जी कहते हैं आए हैं सो जाएंगे राजा रंक फकीर पर एक सिंध्यासन चड़ी चले और एक बंधे जन्जीर शरीर तो सबकई छूटता है पर कोई सिंध्यासन पर चड़कर विमान में बैठकर भगवत धाम को पधारते हैं और कोई जन्जीरों में बंद कर नर्क के लिए घसीते जाते हैं तो मरन तो होना है परिश्री देव हुती जी जैसा मरन उसको मरन कहना भी अनुचित है किसी का चित द्रवी भूत होता होगा किसी वैश्नव के संत के नित्र भगवान के प्रेम में बहते होंगे पर देव हुती जी की तो सारी देह ही भगवान के प्रेम में गल गई और देव हुती जी सरिता बनकर प्रवाहित होने लगी